नमस्कार, प्रिय छात्राओं और दर्शकों, सबसे पहले मैं आप सभी का इस शैक्षणिक वीडियो में तहे दिल से स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी को इस वीडियो में मेरी तरफ से दर्शाए गए पाठ का अच्छे से अध्ययन हो। तो बच्चों, हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के निहित हिंदी माध्यम के कक्षा नौवीं इतिहास विषय का पाठ क्रमांक पांच और पाठ का नाम है शिक्षा की विकास यात्रा। इस विकास यात्रा पर सैर करने से पहले मैं आप सभी को बता दूँ कि ये पाठ सीखकर या अध्ययन कर आपको किस बात का ज्ञान होगा। मतलब इस पाठ के पाँच अध्ययन परिणाम हैं। नंबर एक, छात्र छात्राएँ इस पाठ के बाद भारतीय शिक्षा विभिन्न कालों में कैसे विकसित हुई, इसके साथ जुड़ी आधिकारिक शिक्षा के महत्वपूर्ण परिणामों को समझेंगे। नंबर दो, छात्र छात्राएँ इस पाठ से सामाजिक संदर्भ में शिक्षा के प्रभाव को समझेंगे और यह समझेंगे कि शिक्षा कैसे समाज में बदलाव लाती है। नंबर तीन, छात्र छात्राएँ यह सीखेंगे कि भारतीय शिक्षा के इतिहास में कौन कौन से प्रमुख घटक थे जो इसे बदलने में सहायक रहे हैं। नंबर चार, छात्र छात्राएँ इस पाठ से यह सीखेंगे कि भारतीय शिक्षा प्रणालियों का विकास कैसे हुआ और इनमें कौन कौन से परिवर्तन हुए। और नंबर पाँच, छात्र छात्राएँ इस पाठ के माध्यम से आत्मनिर्भरता की महत्वपूर्णता समझेंगे और यह समझेंगे कि भारतीय शिक्षा के इतिहास में आत्मनिर्भरता के क्षण कैसे आए। ये तो हुए अध्ययन परिणाम। चलिए अब इस पाठ की आप सभी को संक्षिप्त में परिचय या प्रस्तावना बता दूँ। इस पाठ में हम भारतीय शिक्षा व्यवस्था के प्रमुख चरणों और योजनाओं की संक्षेप में समीक्षा करेंगे। इसमें प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा का विचार किया गया है। साथ ही भारत के कुछ प्रतिनिधिक क्षेत्र के अनुसंधान संस्थानों की समीक्षा की है। इसके आधार पर हम संपूर्ण देश की शिक्षा व्यवस्था की कल्पना कर सकते हैं। अब चलते हैं इस पाठ के सामग्री की ओर। छह से चौदह वर्ष आयु वर्ग के विद्यार्थियों को जो शिक्षा प्रदान की जाती है उसे प्राथमिक शिक्षा कहते हैं। वर्ष 1988 केंद्र सरकार ने प्राथमिक शिक्षा का प्रसार करने तथा शैक्षिक स्तर में सुधार लाने के लिए खड्डिया श्यामपट नाम की योजना प्रारंभ की। यह योजना ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड नाम से जानी जाती है। विद्यालयों के स्तर में सुधार लाना, शिक्षा की न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति करना, कक्षा के न्यूनतम दो सुव्यवस्थित कमरे, स्वच्छता गृह, दो शिक्षकों में से एक महिला अध्यापिका, श्यामपट, मानचित्र, प्रयोगशाला सामग्री, छोटा सा पुस्तकालय, मैदान, खेल सामग्री के लिए सरकार ने विद्यालयों को राशि उपलब्ध करा दी। इस योजना के कारण प्राथमिक शिक्षा व्यवस्था को गतिमान होने में सहायता प्राप्त हुई। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इस योजना को विस्तार देते हुए सौ से अधिक विद्यार्थी संख्या वाले विद्यालयों में एक कमरा और एक अतिरिक्त शिक्षक की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। छात्राओं के विद्यालयों, अनुसूचित जाति एवं जनजाति बहुल विद्यालयों और ग्रामीण क्षेत्रों को वरीयता दी गई। शिक्षकों की नियुक्तियों में 50 फीसदी पदों पर महिलाओं की नियुक्ति करने का बंधन राज्य सरकार पर लगाया गया। वर्ष उन्नीस में प्राथमिक शिक्षा के सार्वत्रिकीकरण के लिए जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया गया। यह उपक्रम महाराष्ट्र सहित सात राज्यों में शुरू हुआ। प्राथमिक विद्यालयों में विद्यार्थियों की सौ फ़ीसदी उपस्थिति, विद्यार्थियों के होने वाले रिसाव को रोकना, लड़कियों की पढ़ाई लिखाई, दिव्यांगों के लिए शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा पर अनुसंधान और मूल्यांकन, वैकल्पिक शिक्षा, सामाजिक जागृति आदि उपक्रमों का इसमें समावेश था। विद्यार्थियों का उचित भरण पोषण हो, इसके लिए वर्ष उन्नीस में मध्यान्ह भोजन योजना का प्रारंभ किया गया। भारत स्वतंत्र होने के पश्चात शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद ने शिक्षा क्षेत्र में आमूलाग्र परिवर्तन लाने का निश्चय किया। इसके लिए विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का गठन किया गया था। इस आयोग ने माध्यमिक शिक्षा के संदर्भ में एक स्वतंत्र आयोग गठित किए जाने की सिफारिश की। उसके वर्ष उन्नीस सौ बावन तिरपन में मौलाना आजाद अनुसार में मुदलियार आयोग का गठन किया गया। उस समय भारत में शिक्षा का प्रतिरूप ग्यारहवीं और स्नातक के चार वर्ष अथवा ग्यारह अधिक एक अधिक तीन था। कोठारी आयोग का वर्ष उन्नीस में डॉक्टर डी एस कोठारी की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया। इस आयोग के कामकाज में जेपी नाइक का उल्लेखनीय योगदान रहा। इस आयोग ने माध्यमिक, उच्च माध्यमिक और विश्वविद्यालयीन स्तर पर 10 अधिक दो अधिक तीन प्रतिरूप की सिफारिश की। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर से डॉक्टर डी एस कोठारी की यह व्यवस्था कार्यान्वित हुई। कोठारी आयोग ने शिक्षा की एक ही राष्ट्रीय प्रणाली हो, शिक्षा में मातृभाषा, हिंदी और अंग्रेजी भाषाओं का समावेश हो, शिक्षा को समाज के निचले से निचले स्तर तक ले जाने के लिए निरंतर शिक्षा, प्रौढ़ शिक्षा, जेपी नाइक पत्राचार शिक्षा, मुक्त विश्वविद्यालय जैसे उपक्रम सुझाए। अनुसूचित जातियों, जनजातियों जैसे उपेक्षित वर्गों को प्राथमिकता देना, सरकारी बजट में शैक्षिक व्यय को बढ़ाना जैसी सिफारिशें की। महाराष्ट्र राज्य ने वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में 10 अधिक दो अधिक तीन इस शैक्षिक संरचना को स्वीकार कर वर्ष 1975 में दसवीं कक्षा की प्रथम शालांत परीक्षा ली। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात वर्ष 1948 में केंद्र सरकार ने डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का गठन किया। आयोग को वित्तीय अनुदान, विश्वविद्यालयों की गुणवत्ता और समन्वय बनाए रखने जैसे कार्य सौंपे गए। क्या थी इसकी कार्यप्रणाली? आयोग ने पंचवर्षीय पद्धति को स्वीकार किया। विश्वविद्यालयों के अनुदानों को स्वीकृत कर उनका वितरण करने का कार्य आयोग ने सरकार की ओर से प्रारंभ किया। विश्वविद्यालयीन शिक्षा नियोजन, पाठ्यक्रमों में सूत्रबद्धता, शिक्षा द्वारा राष्ट्रीय आवश्यकताओं को प्राथमिकता देना, उच्च शिक्षा की विभिन्न योजनाएँ तैयार कर उनका कार्यान्वयन करना जैसे आयोग चला रहा है। एक सितंबर उन्नीस सौ इकसठ को दिल्ली में एनसीईआरटी इस संस्थान की स्थापना की गई। केंद्र सरकार को विद्यालयीन शिक्षा के विषय में सर्वांगीण नीतियों के संदर्भ में और शैक्षिक योजनाओं के कार्यान्वयन में सहयोग देना इस संस्थान का प्रमुख उद्देश्य है। शिक्षा से संबंधित अनुसंधान या शोध कार्य, विकास, प्रशिक्षण, विस्तार, शैक्षिक कार्यक्रम, शालेय पाठ्यक्रम और पाठ्य पुस्तकों की पुनर्रचना आदि का उत्तरदायित्व एनसीईआरटी को सौंपा गया है।
इस संस्थान ने केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के सहयोग से शालेय पाठ्यक्रम एवं पाठ्यपुस्तकों के निर्माण में केंद्रीय भूमिका निभाई। प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा के संदर्भ में एनसीईआरटी ने राज्य सरकार को सहयोग और मार्गदर्शन दिया है। शिक्षकों के लिए मार्गदर्शिकाएं, कार्यपुस्तिकाएं, अध्यापन पुस्तिकाएं बनाना, अध्ययन अध्यापन तकनीकी का विकास करना, राष्ट्रीय स्तर पर प्रज्ञाशोध परीक्षाओं का आयोजन करना जैसे उपक्रम चलाए। एनसीईआरटी के आधार पर सभी राज्यों में एससीईआरटी संस्थानों की स्थापना की गई। महाराष्ट्र राज्य के लिए महाराष्ट्र राज्य शैक्षणिक अनुसंधान तथा प्रशिक्षण परिषद एमएससीईआरटी नामक संस्था की स्थापना की गई। यह स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में पुणे में की गई। प्राथमिक शिक्षा का स्तर ऊपर उठाना, शिक्षकों के लिए सेवांतर्गत प्रशिक्षण का आयोजन करना, पाठ्यक्रम तथा मूल्यांकन के संदर्भ में प्रशिक्षण देना, दसवीं और बारहवीं कक्षाओं की परीक्षाओं के बाद विद्यार्थी कौन से व्यावसायिक पाठ्यक्रम चुने, इसका विद्यार्थियों को मार्गदर्शन करना जैसे शैक्षिक कार्य यह संस्थान करता है। इस संस्थान को विद्या प्राधिकरण इस नाम से भी संबोधित किया जाता है। इस संस्थान द्वारा जीवन शिक्षण नाम की पत्रिका का प्रकाशन किया जाता है। आइए अब आखिर में आपको इस संस्था के प्रशासन एवं एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में कुछ ज्यादा जानकारी दे, जिससे आपके जनरल नॉलेज में ज्यादा वृद्धि हो। महाराष्ट्र के एससीईआरटी के मौजूदा डायरेक्टर है भारतीय प्रशासकीय सेवक माननीय श्री अमोल जी येडगे सर। इस संस्था का प्रशासन स्कूल शिक्षा और खेल विभाग मंत्रालय महाराष्ट्र राज्य मुंबई के तत्वावधान में है। और खेल विभाग के मौजूदा प्रधान सचिव है भारतीय प्रशासकीय सेवक माननीय श्री रणजीत सिंह जी देओल सर। महाराष्ट्र राज्य के शिक्षण आयुक्त है भारतीय प्रशासकीय सेवक माननीय श्री सूरज जी मांढरे सर। जैसे कि आप सभी छात्रों को पता है ही, हमारे महाराष्ट्र के मौजूदा मुख्यमंत्री है सम्माननीय श्री एकनाथ जी शिंदे। अच्छा तो बच्चों, अब इतना कुछ सीखने के बाद आपको गृह कार्य तो देना बनता है ना, तो लीजिए ये कुछ व्हाइट बोर्ड एनिमेशन के जरिए दिए गए गृह कार्य को अपने स्मरण पुस्तक में लिखिए और कल स्कूल आते वक्त इनके जवाब लिखकर आपके विषय शिक्षक से जांच करवाइए। चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में इस पाठ के अगले मुद्दों को लेकर। तब तक के लिए आदाब, नमस्कार, have a nice time ahead and all the best. Maharashtra सरकार और एससीईआरटी महाराष्ट्र का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।